खून बनाने की मसीन है ये बीज चार दिन पानी में उबाल कर पी लो इतना खून बनेगा कि डोनेट कर दोगे नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको कुछ ऐसे चमतकारी बीजों के बारे में बताएंगे जो खून बनाने की मसीन का काम करते हैं और आ ना सरफ आपके सरीर की खून की कमी का इलाज करेगा बलकि आपके पूरे सरीर के खून को साप करने का काम करेगा खून को पतला करने का काम करेगा जिससे कि आपके पूरे सरीर में blood circulation proper होगा और दोस्तों वैसे भी मैं आपको बता दू कि हमारे सरीर में जो भी बीमारी होती है उसका कही न कही रीजन खून की गंदगी या खून की कमी होता है हमारे सरीर में blood circulation proper नहीं होता उसके कान हमें बीमारियां होती है खून में गंदगी हो जाती है उसके कान हमारे सरीर में बीमारियां लग जाती है यदि हमारे सरीर में खून की कमी हो जाती है तो उससे भी हमारा सरीर बीमारियों का घर बन जाता है अब बात करते हैं कि वो कौन-कौन सी बीमारिय है जो इसके कान पैदा होती है दोश्टो सबसे पहले खून की गंदगी के कान यदि आपके खून में गंदगी है आपको kolostol की समस्या लग जाएगी heart blockage लग जाएगी और इस heart attack के आने का डर बना रहेगा इसके इलावा भी दोस्तो और भी बहुत सारी बीमारिया है जो इन तीनों के काण ही हमारे सरीर में पैदा होती है यानि डेड़ सो त्रहें के रोगों का काण बनती है ये खून की कमी खून की गंदली और blood circulation प्रोपर ना होना लेकिन दोस्तो आज जो बीज हम आपके लिए लेकर रहे हैं वो आपकी इस समस्या का बिलकुल जड़ से समधान करतेंगे और दोस्तो ना सिरफ आपकी इस समस्या का समधान करेंगे इसके इलावा भी आपके सरीर को बहुत त्रहें के रोगों से बचाने का काम करेंगे दोस्तो आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती को बढ़ाने का काम करेंगे और दोस्तो यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सक्ती हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तों आपको पेट की रोगों से बचाएंगे आपके पाचंतंतर को मजबूत करने का काम करेंगे जिससे कि आपको पेट का कोई भी रोग नहीं लगेगा क्योंकि दोस्तों ये कबज, गैस और एसडिटी भी हमारी स्रीर के 72 त्रहें की बेमारियों का कान बनती है और आपकी ये पेट के सभी रोगों की समस्या कबज, गैस और एसडिटी के समस्या भी इस नुस्खे से बिलकुल सही हो जाएगी इतना चमतकारी है इस नुस्खे का सेवन तो चलिए आपको बताते हैं, दोस्तों आज की सुरी की जो मुखे समगरी है, वो है दोस्तों, जीरा, कूमिन सील दोस्तों जीरे के फाइदे आपने बहुत बार सुनूंगी दोस्तों हर घर की रिसोई में जीरा मिल जाता है, यह एक मसाला है, और हम इसका मसाले की रूम में ही परियोग करते हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दो, कि यह सिर्फ मसाला नहीं है, बलकि यह आपके सरीर के लिए एक ओश्ती की तरहें काम करता है आपके सरीर की खून की कमे का इलाज करता है, खून की गंदगी को दूर करता है, हार्ट ब्लोकेश को खोलने का काम करता है, ब्लड सर्पुलेशन को प्रॉपर बना कर रखता है, जिससे कि आपको हार्ट ब्लोकेश की समस्या नहीं होती, आपको इन पेट के रोगों से बचा क रखते हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इस जीरे का परियोग करना कैसे हैं दोस्तों आपने क्या करना है एक छोटा चमच जीरे लेकर रात भर के लिए एक गिलास पानी में उसको भीगोगर रखते हैं जैसे कि यह हमने रखा हुआ है अब आपने सुबह जब आप इसको ऊटें तो इस जीरे को सहीध इस पानी को उबाल लें जैसे कि यह हम उबाल रहें अब आप इसको आग से निचे उतार लें और इसमें एक चमच एपल साहडर विनेकर मिला दे और इसके बाद इसमें आदा चमच मिला दे आप सहड आदे से एक चमत तक आप सहद इसमें मलास्कते हैं और जब ये तीनों मिक्स हो जाएं तो दोस्तो ये हो गया आपका नुस्खा रेड़ी आप इसको चान कर भी परियो कर सकते हैं और बिना चाने भी परियो कर सकते हैं खून की कमी का इलाज हो जाएगा आपके सरीर का खून पतला हो जाएगा आपके सरीर का खून साब हो जाएगा और आप अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना देंगे बहुत त्रहेंकी बीमारियों से बचे रहेंगे तो दोस्तों देर किसे बात की है आप भी इस नुस्खे को आज से ही प्रयोग करना सुरू करतीजी दोस्तों इसके साथ में आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप किसी भी विमारी के लिए कोई भी दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो नमबर आप देख रहे हैं उस नमबर पर कॉल करके अपने लिए घर पर ही दवा म नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों